जिंदगी एक अजब मोड़ पे आखिरी थी और तुम आए, और तुम आए, और तुम आए, और तुम आए। हर खुशी साथ मेरा छोड़ के जा रही थी और तुम आए, और तुम आए, और तुम आए। जी नमस्कार, मैं विजय राजपुष्प और आपके अपने YouTube channel learner eyes by VRP पे स्वागत है। तो आइए English part 23, एक ऐसा सीरीज ऐसा जो चाहकर भी आप भूल नहीं पाएंगे, यानी सपनों में भी आपको याद आएंगे। तो आइए हम लोग देखते हैं इस सेशन के तहत आज देखेंगे this, that, these, those का प्रयोग कहां पे किया जाता है। सबसे पहले समझिएगा कि जो हमारा दिस जो है और दीज जो है, ये दोनों जो शब्द होते हैं दिस और दीज, ये दोनों नजदीक के लिए हम लोग प्रयोग करेंगे। यानी जब कोई चीज आपके नजदीक हो, आपके पास हो, जिसे इंग्लिश में नियर कहते हैं, तो आप इसके लिए दिस और दीज का प्रयोग करेंगे। बस एक बात याद रखिएगा, दिस का प्रयोग करना होगा तो आप सिंगुलर के साथ करेंगे और दीज का प्रयोग करना हो तो प्लुरल के साथ करेंगे। सिंगुलर यानी एक वचन, प्लुरल यानी बहुवचन। जिसे एक का बोध हो एक वचन, जिसके एक से ज्यादा का बोध हो उसे बहुवचन कहते हैं। तो आइए देखते हैं दोनों नजदीक कैसे होता है। जैसे अगर मैं कहूं कि यह मार्कर है, तो देखिए तो मेरे नजदीक है, तो ये नजदीक है और एक की बात कर रहा है, तो हम इसके लिए प्रयोग करेंगे this is a marker, यानी हम कहेंगे कि यह एक मार्कर है। लेकिन एक बात आप जेहन में बैठा ले कि इस दिस का प्रयोग हम तभी करेंगे जब सिंगुलर होना चाहिए, एक का बोध करे और आपके पास हो, आपके नजदीक हो। जैसे हम कहते हैं और इशारा किया गया हो, इंडिकेट किया गया हो। हम यहाँ पे ऐसे बताएं कि यह, यह एक लड़का है। अब गौर कीजिए आप, यह एक लड़का है, तो आप क्या बनाएंगे, this is a boy. हम बोले यह टेबल है हमारे पास में, this is a table. यह व्हाइट बोर्ड है, this is a white board. Bulb है, this is electric bulb. हम बोले कि कैमरा है, this is a camera. Mobile है, this is a mobile. Book है, this is a book. Bag है, this is a bag. तो जब भी आपके पास में हो, नजदीक हो, तो उसके लिए एक के लिए हम किसका प्रयोग करेंगे, दिस का प्रयोग करेंगे। लेकिन जब आपके पास एक से ज्यादा हो, एक से ज्यादा समझ रहे हो ना, जैसे मान लीजिए कि हमारे पास ये जो है की है, और देखिए कितने हैं, दो है, एक से ज्यादा है ना, तो अगर आपको कहना हो कैसे कहना हो कि ये सब चावियां है, चावियां, चाबी होता है कि चावियां होता है, तो चाबियां होगा। तो आप क्या करेंगे, देखिए मेरे पास था चाबी, आपने देखा, और नजदीक भी था और सिंगुलर नहीं था, ये प्लुरल है, एक से ज्यादा है ना, दो की बात कर रहा था ना, तो क्या हो जाएगा, these are keys हो जाएगा। लेकिन अगर कहे कि ये कहानियां हैं, किताब होगा और दिखा रहा है और कहा रहा है कि ये कहानियां हैं, तो आप कैसे बनाएंगे, हम बोलेंगे these are stories. हम कहें कि बहुत सारी किताब है, these are books. लड़कियां हैं, तो आप कैसे बनाएंगे, ये सब लड़कियां हैं, these are girls. तो ध्यान रखिएगा, जब नजदीक हो और एक से ज्यादा हो तो उसके लिए हम क्या करेंगे, दीज का प्रयोग करेंगे, जब एक से ज्यादा का बोध कराना। हाँ, एक चीज देखिएगा, और दीज और दोज के बाद हमेशा नाउन प्लुरल करिएगा, यहाँ पे स्टोरी ना होके क्या हो जाएगा, स्टोरीज। मान लीजिए कि अगर प्लुरल करना है दीज के साथ, T H E S E, these के साथ हमेशा आप नाउन का जो प्रयोग करेंगे प्लुरल नाउन का प्रयोग करेगा। ये सब किताबें हैं, these are books, ये सब बैग है, these are bags, ये सब कलमे हैं, these are pens, ये सब पेंसिल्स है, these are pencils, कहानियां है, these are stories, mobiles है, these are mobiles. लेकिन दीज का प्रयोग जो करेंगे आप, दीज का प्रयोग किसके साथ करेंगे, सिंगुलर नाउन के साथ करेंगे। नहीं, हम बोले कि एक लड़का है, this is a boy, एक टेबल है, this is a table, एक पेड़ है, this is a tree, एक मोबाइल है, this is a mobile, एक इलेक्ट्रिक बल्ब है, this is a electric bulb, नहीं, this is an electric bulb हो जाएगा। करेक्ट है। तो इस तरीके से आप दिस और दीज का प्रयोग आसानी से करेंगे, लेकिन नजदीक रहना चाहिए, आपके पास होना चाहिए वो चीजें। तो आइए हम लोग देखते हैं अब नजदीक के लिए तो दिस और दीज का प्रयोग कर लिए। जब वस्तु आपका दूरी पर हो, यानी आपके पास नहीं हो, आपके पास से दूर हो, तो उसके लिए दैट और दोज का प्रयोग करेंगे। दैट का मतलब हिंदी में देखिएगा तो वह होता है, और दोज, दोज का मतलब वे या वे सब होता है। और इसका प्रयोग कहाँ पे करेंगे, तो दूर के लिए करेंगे, नहीं दूर यानी बोल सकते हो फार, यानी जब आपसे दूर हो। जैसे आपके पास जो कलम है, हम बोले कि वह कलम है, वह करने है, देखो बुझा रहा है ना, वह कलम है, उनने ऐसे दिखाता है, ये तो हमने दिखा रहा लिया, उनने से दिखाता हूँ, तो वह कलम है अगर दिखाएगा तो जब आप, और एक और बात समझिएगा, दैट का प्रयोग जो होगा वह किसके लिए कीजिएगा, सिंगुलर नाउन के लिए कीजिएगा, जब एक का बोध होगा। और वे सब में दोज का प्रयोग किसके लिए करिएगा, प्लुरल नाउन के लिए कीजिएगा, जब एक से ज्यादा हो। लेकिन याद रखिएगा दूर होना चाहिए, नजदीक होना जैसे हम कहें कि वह कलम है, तो आप ही बताइए वह कलम है, वह कलम है, तो क्या वह कलम आपके पास में है? नहीं है, तो कैसे बनाइएगा? That is a pen बोलेंगे, ये ना बोलेंगे। अगर हम बोले कि वह घड़ी है, वह घड़ी है, तो कैसे बनाएंगे? That is a watch. हम बोले कि वह कमरा है, that is a room. वह मोबाइल है, that is a mobile, that is a mobile. बोले वह बॉटल है, दिस नहीं बोलेंगे क्योंकि दूर रहेगा तो हम क्या बोलेंगे? दैट का प्रयोग करेंगे, तो that is a bottle बोलेंगे। बोले कि वहां कैमरा है, वहां कैमरा नहीं बोलेंगे, वह कैमरा है तो that is a camera. वह लड़का है, that is a boy. वह लड़की है, that is a girl. जब आपसे पहुंच से दूर रहे और सिंगुलर रहे तो दैट का प्रयोग करें, और जब आपसे पहुंच से जा दूर हो लेकिन एक से ज्यादा का बोध कराए, हम बोले इस तरीके से कि वे सब, वे सब क्या है, तो वे सब बकरियां हैं। देखो बकरियां के सामने दिखाई दे रहा है ना, वे सब बकरियां, तो वे सब दूर है और ज्यादा है एक से, तो हम लोग दूर के लिए किसका प्रयोग करेंगे? दोज का प्रयोग करेंगे, और बकरियां के लिए आर का प्रयोग करेंगे, बकरी का गोट होता है, और दोज के बाद हमेशा प्लुरल वर्ब का प्रयोग करेंगे, आर का प्रयोग करेंगे। हम यहाँ पे बोले कि वे सब, वे सब क्या है, वे सब गधे हैं। अब लीजिए, वे सब गधे हैं, तो क्या हो जाएगा? Those are asses. हम बोले कि वे सब घोड़े हैं, तो क्या हो जाएगा? Those are horses हो जाएगा। बोले कि वे सब कलमे हैं, those are pens. वे सब मोबाइल है, those are mobiles, those are bags, those are क्या, अगर अंगुलियां हैं, those are fingers. लेकिन जब दूर होना चाहिए तो नजदीक के लिए अब आप समझिएगा, जब आपको नजदीक का दिखाना हो तो दिस और किसका प्रयोग कर दीजिएगा, दीज का। और जब आपको दूर का दिखाना हो तो दैट और दोज का प्रयोग कर देंगे। क्या कोई समस्या? उसके बाद एक और चीज याद रखिएगा, दिस और दैट का प्रयोग सिंगुलर नाउन के साथ होगा और दीज और दोज का, सॉरी सॉरी that और दोज का जो प्रयोग होगा, दैट और दैट और किसका, दैट यानी सही तो था, दीज और दोज का जो प्रयोग होगा वह किसके लिए होगा, प्लुरल नाउन के लिए होगा। तो मैं आशा करता हूं कि आपको धमाकेदार वीडियो बहुत पसंद आई होगी। तो आप ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें, और अगर आप नए सब्सक्राइबर तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर ले, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन पहुंचे। Thanks for watching, keep watching, और जहां भी रहिए खुश रहिए, सेफ रहिए, कोरोना से बच के रहिए। जय हिंद, जय भारत।